Hello student, welcome to tashu academy. जैसा कि आप लोग को पता है कि IBPS RRB notification 2020 out हो चुका है और जिसमें हम लोग बात करेंगे law officer scale II के बारे में। यहाँ इस वीडियो में आपको कंप्लीट गाइडेंस और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना है। एग्जाम देने से पहले फ्रेंड एक चीज़ ये होता है कि हमें क्या नहीं पढ़ना है और हमें क्या पढ़ना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, फिर आप एग्जाम को क्रैक कर पाते हैं। तो यहाँ आपको law officer scale II के बारे में, जिनका लॉ कंप्लीट है यानी एल एल बी 3 इयर्स या 5 इयर्स जिनका भी पूरा है और जिन्होंने जो है एज अ प्रैक्टिस 2 साल एज अ एडवोकेट काम अगर किया है, उनके लिए बिल्कुल इन्फॉर्मेशन है। ये काफ़ी अच्छी जॉब है और एक विधि अधिकारी बनने का काफ़ी सुनहरा मौका है। तो फ्रेंड आपको यहीं पे पूरी गाइडेंस मिलेगी, फॉर्म कैसे भरना है, कब अप्लाई करना है, कितनी कितनी वैकेंसियाँ हैं, किस बैंक में हैं और कैसा इसका एग्ज़ाम का प्रिपरेशन होगा, ये सारी फुल इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। गाइस अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चलिए शुरू करते हैं वीडियो। हेलो गाइस, ये IBPS RRB का नोटिफिकेशन है, बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसे आप देख सकते हैं। आईबीपीएस है जो बैंकिंग एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है और काफ़ी अच्छा जॉब होता है फ्रेंड और काफ़ी अच्छी सैलरी होती है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ डिटेल जानेंगे। तो जैसा कि इसमें मेंशन है आप देख लीजिए, स्केल 2, स्केल 3, ये सारी चीज़ें मेंशन है यहाँ पे। स्केल 2, स्केल 3, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। चलिए हम इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ बात करेंगे, बाकी आपका ज़्यादा समय यहाँ पे ख़राब नहीं होगा क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट है बस हम उसी चीज़ को लेंगे। पहली चीज़ आप लोग यहाँ पे देख लें, एज क्राइटेरिया जो है स्केल 2 जो मैनेजर का है ये देख लें, 21 साल से 32 साल एज होनी चाहिए। तो पहली चीज़ होगी, पहली इन्फॉर्मेशन हो गई आप लोगों के लिए कि 21 साल से 32 साल एज होनी चाहिए। और जिनका रिलैक्सेशन है, चाहे वो एस सी एस टी हैं 5 साल है, ओ बी सी के लिए 3 साल है। और आगे इन्फॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखते हैं, जो इम्पोर्टेंट है ओनली फ्रेंड वही है आपके लिए, बाकी तो आप पढ़ लीजिएगा डाउनलोड करके, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा लिंक इसका, वहाँ से डाउनलोड करके आप नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा। ई डब्ल्यू एस के लिए भी यहाँ पे दिया गया है, जो 10% आरक्षण केंद्र सरकार द्वारा दिया गया है, वो भी यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो मेन हम लोग को यहाँ ये देखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये देखिए law officer scale II का है, ये मैनेजर जिसको कह सकते हैं आप। तो यहाँ वेरी केयरफुली आप लोग पढ़िए कि 2 year as an advocate और should have worked as a law officer in bank और financial institution for a 2 period of not less than 2 year. 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे वो एडवोकेट, एडवोकेट के रूप में आपका होना चाहिए 2 साल का, या किसी law officer as a bank में आप काम कर रहे हो 2 साल, वो होना चाहिए, या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन भी हैं, मुथूट वगैरह है, या जो प्राइवेट बैंक्स हैं वहाँ पे भी अगर आपने काम किया 2 साल तक तो वो भी इस फॉर्म में को भर सकते हैं। एल एल बी की डिग्री उनके पास होनी चाहिए और 50% मार्क होना चाहिए, चाहे वो 3 साल वाला एल एल बी किए हों, चाहे वो 5 ईयर वाला एल एल बी किए हों, उनमें दोनों में किसी एक में आपका 50% होना चाहिए। तो ये है आपके लिए फुली क्वालिफिकेशन।
जो आपके पास होनी चाहिए वही फॉर्म एलिजिबल हैं, भर सकते हैं। तो दो चीज़ें हम लोगों ने देख ली, एज देख ली और ये दूसरा क्वालिफिकेशन देख लिया है। बस थोड़ी सी फ़ीस वगैरह के बारे में जानकारी लेते हैं, सिलेबस के बारे में जानकारी लेते हैं। फ़ीस आप देख लीजिए फ्रेंड, सबके लिए जो जनरल कैटेगरी के हैं आठ सौ पचास रुपये है, एट हंड्रेड फिफ्टी है, काफ़ी फ़ीस इस बार बढ़ा दी गई है। बाकी S C S T P W D के लिए हम लोग एग्ज़ाम की और अपने law officer scale two की हम लोग बात करेंगे, एग्ज़ाम का कौन सा होगा। तो ये हम लोग के स्पेशलिस्ट कैडर का है एग्ज़ाम, ये आप लोग देख लें। तो यहाँ पे इतने सब्जेक्ट आते हैं, काफ़ी सब्जेक्ट होता है, बट सारे सब्जेक्ट में कटाव बहुत कम जाती है, वो हम आपको अलग वीडियो में गाइड करेंगे। ये जो इंपॉर्टेंट है प्रोफेशनल नॉलेज, ये फोर्टी क्वेश्चन होता है, पूरे आपके लॉ से आते हैं और काफ़ी इसमें बेयर एक्ट होते हैं। करीब आपका समझ लीजिए सोलह से सत्रह बेयर एक्ट होता है, जिसमें से एक दो एक दो क्वेश्चन गाइडेंस देंगे, बस आप फॉलो करते रहिए इस वीडियो को। फिर रीजनिंग है आपका और फाइनेंशियल अवेयरनेस है और लैंग्वेज में इंग्लिश या हिंदी आप दोनों में से कोई एक कर सकते हैं, कंप्यूटर नॉलेज है और क्वांटिटी एप्टीट्यूड और डाटा इंटरप्रिटेशन है, ये है। तो इसके पूरी डिटेल के बारे में और अलग वीडियो में बात करेंगे, बस एक थोड़ा सा यहाँ पे आप बैकग्राउंड जान लें क्या कैसे है। तो ये हो गया आपका सिलेबस, क्या पूछा जाएगा, सिर्फ एक एग्ज़ाम होना है, सिंगल एग्ज़ाम होना है, उसके बाद इंटरव्यू होना है। बाकी इसमें कोई प्री मेंस का कोई चक्कर नहीं है, इंटरव्यू होगा सीधे डायरेक्ट, करीब सौ नंबर का इंटरव्यू होगा, तो उसमें आपको इंटरव्यू के लिए अलग से गाइड कर दिया जाएगा। बस इसमें और कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। और हम देख देंगे किस बैंक में कितनी law officer की वैकेंसी है, बस। तो ये है हो गई आपकी नोटिफिकेशन, आप ज़रूर इसे रीड कर लीजिएगा केयरफुली, और कैसे फॉर्म भरा जाना है वो भी हम आपको गाइड कर देंगे। आप एक चीज़ और देख लें कि जो इसका एग्ज़ाम भरने का डेट है वो एक जुलाई से लेकर इक्कीस जुलाई तक है, केवल इक्कीस दिन दिया जा रहा है फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। पेमेंट वगैरह भी आप इक्कीस तक कर सकते हैं। और इसकी जो एग्ज़ाम डेट दी गई है, जो हम लोग देखेंगे मेंस का, ये अक्टूबर नवंबर में है, टेंटेटिव है। अगर कोविड नाइन्टीन ठीक रहा तो ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे, अन्यथा नहीं। तो देखिए डेट तो इनकी आ गई है, इंटरव्यू कंडक्ट होने का भी अक्टूबर नवंबर में ही डिटेल, और जो फाइनल ज्वाइनिंग है वो जनवरी में है, जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। ओके फ्रेंड, तो ये चीज़ें हो गई हैं। कुछ बच्चों का कमेंट आ रहा था कि क्या पेपर सीट जो है, पेपर वहाँ पे जो रफ सीट दी जाती है, क्या वो एक ही मिलेगी या दोबारा नहीं मिलेगी। तो देखिए कोविड नाइन्टीन का काफ़ी इशू चल रहा है, तो वहाँ पे आपको जो आंसर सीट होगी वो आपके सीट पे डेस्क पे दो कम से कम रख दी जाएगी, उसके बाद दोबारा शायद आपको लोग ना मिले। इसमें मेंशन आप पढ़िएगा, बट ये चीज़ें हैं जो बच्चे कह रहे थे कमेंट करके, तो उससे ये पता चला है कि वहाँ बार बार आपको दिया नहीं जाएगा, डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। तो दो है, तो उसके लिए भी मैं आप गाइड करूँगा कि दो रफ सीट में आप कैसे उसको फुलफिल करेंगे। तो बस चलिए देखते हैं कि कितनी वैकेंसी है, किस बैंक में है, तो ये हम लोग आगे देखते हैं। गाइज़ ये देखिए आपके इतने बैंक में law officer scale two की वैकेंसी है। हम एक एक करके पूरी देखेंगे किस बैंक में कितना है। तो पहली चीज़ ये है बैंक के नेम, और ये है कि जनरल कैटेगरी का, ये ओबीसी का, और ये ईडब्ल्यूएस का है, ये एससी का है और एसटी का है। और टोटल कितनी है, टोटल देख लीजिए करीब छब्बीस वैकेंसी है, टोटल ट्वेंटी सिक्स है। बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक का है, अगर जो यूपी में चॉइस रखते हैं जॉब के लिए, उनके लिए टोटल जनरल में एट वैकेंसी है।
एट वैकेंसी जनरल में टोटल है और ओबीसी की पाँच है और ईडब्ल्यूएस की दो है, एससी की तीन है और एसटी की एक है। टोटल उन्नीस वैकेंसी है बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक में, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। दक्षिण बिहार बैंक में ये बिहार का ग्रामीण बैंक है, ठीक है, जिसमें एक वैकेंसी जनरल की है और किसी की वैकेंसी नहीं है, तो बाकी सभी लोग इसमें डाल सकते हैं। इलिकुआई देहाती बैंक का है, इसमें भी एक वैकेंसी है, सभी लोग डाल सकते हैं। महाराष्ट्र ग्रामीण बैंक का है, दो वैकेंसी, इसमें भी डाल सकते हैं। तमिलनाडु ग्रामीण बैंक का है, दो वैकेंसी, सभी लोग डाल सकते हैं। और उत्कल ग्रामीण बैंक की एक वैकेंसी है, इसमें भी सभी लोग डाल सकते हैं। तो टोटल छब्बीस वैकेंसी है। इतनी वैकेंसी फ्रेंड बहुत होती है law officer की ऑल इंडिया लेवल पे। हमेशा सत्रह, अठारह, उन्नीस, इक्कीस, चौबीस ऐसे वैकेंसी देखने को मिलती है। इस बार काफ़ी बैंकों में वैकेंसी नहीं आई है, तो यूपी बड़ौदा यूपी ग्रामीण में काफ़ी वैकेंसी है, तो ये आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ है। और एक चीज़ और है फ्रेंड, इसमें कोई लैंग्वेज बाउंडेशन नहीं कि आपको हिंदी इंग्लिश आनी चाहिए। आपको हिंदी आती है तो ठीक है, इंग्लिश आती है तो ठीक है, दोनों के लिए आपको कहीं पे भी पूरे ऑल इंडिया में ये आपको मिल सकता है। बट आप प्रिपेयर प्रिपरेशन ऐसा करिए कि आपको यू बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक ही मिल जाए, तो ये सो गुड है। बाकी जहाँ के जो स्टेट के हैं वो उन हिसाब से उनको वैकेंसी मिल सकती है। तो ये है थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए, वैकेंसी की डिटेल, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए और एज कितनी होनी चाहिए, पेपर का पैटर्न कितना होना चाहिए। तो ये छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए है। बाकी अगले वीडियो में पूरी डिटेल से बात करेंगे इसके सिलेबस के बारे में, इसके टॉपिक के बारे में, प्रोफेशनल नॉलेज के बारे में, ठीक है फ्रेंड। तो आ, शायद फ्रेंड आपको इस वैकेंसी की काफ़ी नीड होगी, तो आप प्लीज़ फॉलो करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। तो फ्रेंड चलिए ठीक है, आज इतना ही वीडियो में, अगले वीडियो मिलते हैं और बातें करते हैं। Okay friend, thank you for watching, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all.